हेलो, आगे के वीडियो में मैंने आपको capital alphabet A to Z कैसे लिखते हैं ये बताया था। अब ये एक वर्कशीट मैंने तैयार की है जो आप घर पे बहुत इजीली बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे ए टू जेड के लिए इस तरह से एप्पल्स ड्रॉ कर दिए हैं। अगर आप एप्पल ड्रॉ नहीं करना चाहते तो आप छोटे-छोटे इस तरह से सर्कल भी कर सकते हैं। ए के बाद जो एप्पल है उसमें चाइल्ड को इसके बाद का जो अल्फ़ाबेट आता है आफ्टर अल्फ़ाबेट वो लिखना है। Like A after B, after B C, then D. जब आप बच्चों को इस तरह से अल्फ़ाबेट लिखाते हो तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि what comes after D it's E, what comes after E that's F. और यहाँ पे मैंने जी लिख दिया है ताकि बच्चे को कोई कंफ्यूजन ना हो और वो स्मूथली आगे बढ़ सके। एच आई जे के एल, इस तरह से पूरी अल्फ़ाबेट, पूरे A B C D complete करने हैं। मैं आपको एक और रेकमेंड करूँगी कि इफ़ पॉसिबल आप बाज़ार में से कुछ स्केच पेन्स लाके घर में रखें ताकि जो भी आप वर्कशीट रेडी करें उसमें आप स्केच पेन का यूज़ ज़्यादा करें। बच्चों को कलरफुल बहुत अच्छा लगता है और ये जो स्केच पेन्स है वो बहुत इजीली मार्केट में अबाउट टेन रुपीज़ में मिल जाती है, तो ये हमें ज़्यादा यूज़फुल हो सकती है। इस तरह से आप बच्चों को what comes after N it's O, after O P, then Q और आर मैंने यहाँ पे लिख दिया है। Then S T U V W X Y and Z. देखिए बहुत ही इजीली बच्चा ये वर्कशीट घर पे कर सकता है। आपको अगर एप्पल ड्रॉ नहीं करना है आप और कोई भी शेप कर सकते हैं, जैसे सर्कल है, स्क्वायर है, ट्रायंगल है, रेक्टेंगल है। इससे बच्चों को ए बी सी डी जो है वो सीरीज़ में किस तरह से लिखते हैं वो बहुत अच्छी तरह से आ जाएंगी और वो अच्छी तरह से लर्न कर पाएगा।